देश में अब चुनाव में लड़ाई जब होगी तो INDIA बनाम एनडीए होगा। INDIA नाम रख देने से बीजेपी खेमे की तरफ से बहुत बयानबाजी शुरू हो गई है। INDIA और भारत को लेकर अलग अलग तर्क दिए जा रहे हैं। आम आदमी पार्टी कल विपक्षी दलों की मीटिंग में शामिल हुई। हमारे साथ सांसद Sanjay Singh Sanjay Singh मौजूद हैं, बात कर लेते हैं। संजय जी, INDIA नाम देने के बाद से जिस तरीके के प्रतिक्रियाएं भाजपा वालों की तरफ से आ रही हैं, कह रही हैं INDIA अंग्रेजों का दिया हुआ नाम था, उस नाम पर आप चल रहे हैं, अंग्रेजों ने भारत तोड़ो की राजनीति करी, आप भी वही कर रहे हैं।
तो ये स्टार्टअप INDIA किसने दिया? मोदी जी तो अंग्रेज़ नहीं है। मेक इन INDIA किसने दिया? नरेंद्र मोदी अंग्रेज़ नहीं है, वो तो ब्रिटिश शासक नहीं है, वो तो भारतीय हैं। तो ये INDIA सारे योजनाओं में INDIA का नाम क्यों दिया? और तो वो तो एक रैली में खुलेआम वो वीडियो का ये दिखा दूं आपको, वो साफ तौर पे कह रहे हैं कि वोट फॉर इंडिया। तो मैं फिर आपको कह रहा हूं, INDIA जीतेगा, भारत जीतेगा, भारतवासी जीतेगा। दूसरी बात यह है कि नरेंद्र मोदी और बीजेपी की घबराहट INDIA की बैठक के बाद साफ तौर पे देखने को मिली। अड़तीस राजनीतिक दल उन्होंने बुलाए। अब उन राजनीतिक दलों की हालत क्या है? एक कह रहा है हुजूर हमने पांच हजार करोड़ का घोटाला किया है, दूसरा कह रहा है हमने दस का किया है, तीसरा कह रहा है हमने तीस हजार करोड़ का किया है। मोदी जी कह रहे हैं चिंता मत करो, अभी तो मैंने सत्तर हजार करोड़ वाले को पकड़ा था, उसको सम्मान दिया ना, एक को उप मुख्यमंत्री बनाया, दूसरे को मंत्री बनाया। तो ये न्यू डीलर ऑफ अडानी है, ये एनडीए नहीं है। और ये पूरी की पूरी सरकार अडानी की गुलाम है। इस देश के अंदर आकाश से लेके पाताल तक सब कुछ एक व्यक्ति के नाम इन्होंने नीलाम कर दिया है। तो मैं तो सिर्फ यही कहना चाहता हूं कि हम INDIA के लिए काम करेंगे और मोदी जी और उनकी सरकार और उनका गठबंधन जो न्यू डीलर ऑफ अडानी है, ये अडानी के लिए काम करेगा।
मोदी जी तो कह रहे हैं कि हम न्यू INDIA बना रहे हैं, एनडीए का मतलब न्यू INDIA डेवलप्ड हो सकता है, इसी पे काम।
न्यू INDIA तो नौ साल न्यू INDIA तो नौ साल से वो बना रहे हैं। कौन सा न्यू INDIA बना रहे हैं? उत्तर प्रदेश में जिन लोगों पे बुलडोजर चला रहे थे उनको अपने गठबंधन में शामिल कर लिया। महाराष्ट्र में जिन लोगों पे सत्तर हजार करोड़ का घोटाला पकड़ा था उनको अपने गठबंधन में शामिल कर लिया, गले लगा लिया। तो घोटालेबाजों का न्यू INDIA बना रहे हैं, भ्रष्टाचारियों का न्यू INDIA बना रहे हैं। अब सिर्फ दाऊद इब्राहिम का बीजेपी में आना बाकी रह गया है, बाकी तो कोई कसर छोड़ी नहीं उन्होंने। वाटर घोटाले को मुख्यमंत्री बनाया, शारदा नारदा स्कैम वाले को लीडर ऑफ अपोजिशन और अपनी पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया। तो पूरे देश में चुन चुन के एक एक डायलॉग था, चुन चुन के मारूंगा, तो अब मोदी जी ने चुन चुन के शामिल करूंगा का नारा अपना लिया है। मोदी वॉशिंग पाउडर सक्सेसफुली काम कर रहा है, सबको धुल धुल के हरिश्चंद्र बना रहे हैं। हत्या करो, लूट करो, डकैती करो, भ्रष्टाचार करो, बीजेपी में जाओ, मोदी वॉशिंग पाउडर से नहाओ और साफ सुथरे हो जाओ, ये हो रहा है।
मीटिंग के बाद से बीजेपी नेताओं के इस तरह के बयान भी आ रहे हैं कि अभी टूट फूट एक तरीके से शुरू हो गई है, सुशील मोदी नाराज़, और सुशील मोदी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार नाराज़ हैं, उनको संयोजक नहीं बनाया गया, उसका ऐलान होना था, वो घर चले गए।
नीतीश कुमार नाराज है तो नीतीश कुमार जी बोलेंगे ना, सुशील मोदी क्यों बोल रहे हैं?
सवाल यह है कि क्या नीतीश कुमार जी ने कोई बयान दिया क्या? मुझे तो जानकारी नहीं है, उनसे पूछिए।
तो संयोजक बना रहे हैं नीतीश कुमार।
नहीं देखिए, अगले स्टेप में अभी कल जो जितना एजेंडा था, जितने मुद्दे थे, उस पर एक बात तय हुई, एक गठबंधन का नाम तय हुआ। अब आगे जो फैसले होंगे वो धीरे-धीरे आपके सामने आएंगे।
एक बात और निकल के आई थी कि अरविंद केजरीवाल ने मीटिंग में सीट शेयरिंग पे जल्द से जल्द निर्णय लेने को कहा है। क्या आप लोग चाहते हैं कि इस फॉर्मूले पे पहले बात हो ताकि आप इसमें आगे बढ़ सकें?
देखिए, बहुत सारे सुझाव अंदर बैठक में दिए गए और मुझे लगता है उसको सार्वजनिक रूप से चर्चा करने की जरूरत नहीं। सामूहिक रूप से जो तय हुआ और आप लोगों को बताया गया वो उसका एक सार है। और निश्चित रूप से बहुत सारी चीज़ें हैं जो जल्द से जल्द तय होंगी तो इस गठबंधन के लिए अच्छी संभावना रहेगी।
लेकिन स्टेट यूनिट का जिस तरीके से बयान आता है, चाहे दिल्ली में हो पंजाब में हो, कांग्रेस की मैं बात कर रहा हूँ, वो खुश नज़र नहीं आते आम आदमी पार्टी के साथ जाने में, तो कैसे होगा?
उस पर कांग्रेस से ही पूछिए आप, आम आदमी पार्टी से संबंधित कोई बात हो तो मुझसे पूछिए, कांग्रेस की कोई बयानबाजी या बातचीत है तो कांग्रेस वालों से पूछिए।
ऑल पार्टी मीटिंग में आप जा रहे हैं और जा रहे हैं तो क्या मुद्दा अध्यादेश होगा?
जा रहे हैं, मणिपुर मुद्दा होगा, महंगाई मुद्दा होगा और सबसे बढ़ के काला अध्यादेश मुद्दा होगा।
ठीक है, धन्यवाद बातचीत के लिए। तो Sanjay Singh सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि सारे भ्रष्टाचारियों को शामिल करने के बाद एनडीए तैयार कर लिया है, लेकिन अब एनडीए की लड़ाई INDIA से है और ये लड़ाई INDIA ही जीतेगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।